नमस्कार दोस्तों, अंकिता बंडारी मर्डर केस में हर रोज नई नई बातें सामने आ रही हैं। वे 18 सितंबर से गायव थी, उसके पता अपनी बेटी की तलास में पौडी से आकर रिसी केस की सड़कों पर भटक रहे थी। मगर पुलिस ने उन्हें यह कहकर भगा दिया कि यहां का मामला नहीं है। बाद में खुलासा हुआ कि आरोपी उस रिजोर्ट में सेक्स रैकेट में सामिल होने का दवाब अंकिता पर बना रहे थी। अंकिता बंडारी की हत्या की परते एक-एक करके खुल रही हैं। देश के लोगों में उबाल है। लोग 19 साल की अंकिता के लिए इंसाफ की मांग कर रहे हैं। तो आईए समझते हैं कि क्या है अंकिता बंडारी मडर केस की पूरी कहानी। लेकिन वीडियो सुरू करने से पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि इस चैनल पर आपको मिलेगी एकदम ऑथेंटिक जानकारी वो भी एकदम आसान भासा में। तो दबा दीजिए इस लाल बटन को। अंकिता बंडारी 18 सितंबर से गायव थी। अंकिता के पिता अपनी बेटी की तलास में पौडी से आकर रिसी केस की सरकों पर बटक रहे थी। मगर पुलिस ने उन्हें यह कहकर भगा दिया कि यहां का मामला नहीं है। इसलिए वे पटवारी और पुलिस चौकी के चक्कर लगाते रहे। इसके बाद उन्हें रिसी केस कोतवाली जाने के लिए कहा जाता है। जब वे वहां पहुँचते हैं तो उनसे कहा जाता है कि यह यमकेश्वर का मामला है। आपको लक्षमर जूला जाना चाहिए। अंकिता के गुमशुत्गी का मामला लक्षमर जूला थाने ट्रांसपर किया गया। इसके बाद पुलिस ने जाच शुरू की। अंकिता के प फैल जाती है कि अंकिता की हत्या हुई है इसके बाद इस केस में बीजेपी नेता विनोध आर्रे के बेटे रिजॉट के मालिक पुलकित आर्रे का नाम सामने आता है इसके बाद खबर आती है कि पुलकित और उसके साथियों को गरफतार कर लिया गया मामले में नया मोर तब आता है जब यह पता चलता है कि आरोपी पुलकित और उसके साथी अंकिता पर रिजोर्ट में सैक्स रेकेट में सामिल होने का दवाब बना रहे थे अंकिता ने इस बारे में अपने एक दोस्त को भी बताया अंकिता के आखरी वाटसेप चैट में यह पूरी जानकारी है पु अड़े दस बजे यह तीनों तो रिजोर्ट में लोटे मगर अंकिता नजर नहीं आई अंकिता इसलिए वापस नहीं आई क्योंकि तीनों आरोपी उसे बहला कर शक्ती नहर के पास लेकर जाते हैं और उसे धक्का दे देते हैं इस तरह अंकिता हमेशा के लिए नदी में सम गड़ा हुआ था गटना वाले दिन अलग-अलग गाडियों से वो चारोचीला बेराज के पास गए जहां उन्होंने शराब पी और फिर नहर किनारे आकर रुख गए बीजेपी नेता ने अगर अपने बेटे को समय रहते सबक सिखा दिया होता तो आज यह नौबत नहीं आती वो तो समझता था कि वो नेता का बेटा है कोई क्या उखाड देगा वे पैसे और शौरत के गमंड में था सोचिए जब नेता जी को अपने बेटे की करतू तो का पता चला होगा तो उन्होंने क्या उसे बचाने की कोशिश नहीं कियोगी एक तरफ अंकिता के पिता है और दूसरी तरफ पुलकित के पिता मगर दोनों की स्तिती में काफी अंतर है माता पिता को अपने बेटों को बच्पन से ही लड़कियों का सम्मान करना सिखाना चाहिए वन्हें लड़कियों के साथ अपराद और हत्यागा ट्रेंड बन जाएगा मैं तो यही कहूँगा कि अपरादी चाहे नेता का बेटा हो या मजदूर का उसे सजाद जरूर मिलनी चाहिए आपके इस बारे में क्या बचार है कमेंट में हमें जरूर बताइएगा इंफरमेशन अच्छी लगए जो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए